हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप सब ठीक ठाक होंगे, बढ़िया होंगे और आपका शौक़ भी ठीक ठाक चल रहा होगा, बिल्कुल मेरी तरह। और यह भी उम्मीद करता हूं जो भी आपने शौक़ पाल रखे हैं वो बिल्कुल हष्टपुष्ट होंगे, तंदुरुस्त होंगे, बिल्कुल आपकी तरह। दोस्तों आज जो है वही शाम का समय, जिसे जिस टाइम अपनी मुर्गियों को खोलता हूँ वही टाइम ये कुछ चिक्स है। शाम का समय है, जैसे कि साढ़े चार बजे का, मैं साढ़े शाम के समय दोपहर में साढ़े चार बजे जो अपनी murgiyo को खोलता हूँ, सुबह चुगा के बंद चुगा के बंद कर देता हूँ और शाम को जो मैं फिर खोल देता हूँ। तो सबसे पहले मैंने इन चिक्सों को चेक करा है, ये कुछ चिक्स हैं बहुत ही अच्छे हैं, दो दो महीने के हैं। इसमें जो कई वैरायटी हैं, ये जो आ रहा है सामने सफ़ेद रंग का जो सामने है बिल्कुल ये वाला, ये है मेरा डबल एफ जी का। और ये इसमें जो है एक वो पल्ली वाली जो है वो काला वाला बच्चा चमक रहा है आपको, वो है कड़कनाथ का। कड़कनाथ का जो है एक पीले रंग का जो एक मुर्गा था, उससे जो मुर्गी कड़कनाथ की थी और desi murga था, इस वजह से जो है ये थोड़ा सा क्रॉस ब्रीड में आ गया है। यानी कि ये चालीस परसेंट चालीस परसेंट जो है वो देसी के गुण है इसमें, और जो है साठ परसेंट जो है ये कड़कनाथ है, ठीक है। तो दोस्त तो दोस्तों जैसे यदि आपके पास भी ऐसे जो है फीडर और ड्रिंकर हैं, तो मैं जो है इसमें आज जो है अभी मेरा मुर्गा इसमें बैठा था ऊपर, मेरा मुर्गा जो है ये कोई सा बच्चा इसमें देखा था मैंने यहाँ आने से पहले, तो यहाँ पर जो मुर्गा बैठा था, बै, इस बैठने के कारण क्या है, ये यहाँ पर बैठेंगे और यहाँ पर जो है यहाँ पर बैठेंगे और यहाँ पर बीट करेंगे। तो बीट जो है इसके पानी मांगे और ये पानी को जो है पियेंगे। उस पानी जो है इनकी तबीयत ख़राब हो सकती है, इनका पेट ख़राब हो जाएगा क्योंकि गंदा पानी पियेंगे, कीड़े भी हो सकते हैं। तो मैं जो है इस पर आज एक गत्ता लपेटने वाला हूँ, इसके ऊपर जो है गत्ता लपेट दूंगा ताकि इस पर जो है मुर्गे बैठे ना। अब तो, तो आसानी से बैठ जाएंगे, उसमें बीट करेंगे। इसके ऊपर मैं गत्ता बांध दूंगा, चिपका दूंगा ताकि इस पर मुर्गे दोबारा से बैठे ना और इस पर जो बीट ना करें। यह मकसद है इस पर बांधने का। आज मैं ये कर दूंगा जिससे कि ये इस पर बैठ ना पाए, क्योंकि मैंने देखा था इस पर जो ये यदि आप देख भी देख पा रहे होंगे तो पानी में जो है ना यहाँ पर वहाँ पर मुर्गा बैठा था, यहाँ पर जो बीट करेंगे, ये देखो ये पड़ी बीट, यहाँ पर बैठा था, यहाँ पर जो बीट करी होगी इसने, और इसमें पानी को जो यही पी लेंगे। तो ये गंदा पानी है। और इसमें जो, जो थोड़ी मैं दा, दाने की जो है जानकारी आपको दे दूँ, यदि आप सही स्पष्ट तरीके से देख पा रहे होंगे तो इसमें मक्का का और चने का दाल धनिया और इसमें कुछ थोड़ा सा poultry feed, गेहूं का दलिया, मक्का का दलिया और दाल दलिया, चने जो मिक्स दाल होती है बाज़ारों वाली, ढोरों वाली, वो वाली, और जो है इसमें poultry feed मैंने अपने बच्चों को इन्हें दे रहा हूँ ताकि ये गर्मी से जल्दी जल्दी जो बच सके और जल्दी जल्दी अपनी ग्रोथ पूरी कर सकें, ठीक है। ये मौसम जो चल रहा है फ़िलहाल अब तक का, ये अब तक का ठीक है, लेकिन आगे से आगे जो है ना बहुत गर्मी हो जाएंगी, ये जो है बहुत ही कमज़ोर हो जाएंगे। तो इन गर्मियों से पहले पहले जो मैंने थोड़ा ब्रूडिंग का भी जो है ये मौसमी नेचुरल तरीके से ये ब्रूडिंग कर रहे हैं, क्योंकि मौसम जो है वही थर्टी फाइव पॉइंट जो है सेवन को चला जाता है, जो उनके ब्रूडर के मतलब का होता है, ठीक है।
तो फ़िलहाल जो है मैंने इन्हें जैसा तैसा वैसा बंद कर दिया है और चलते हैं। मैं जो घर का अपना वेस्ट, Kitchen waste जो बचता है मेरा, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये मेरा कुछ Kitchen waste है, इसमें जो है ये है चाय की पत्ती, ये सौंफ रस, ब्रेड और सब्जी वब्जी जो है अपने, ये खीरे, टमाटर, जो भी रोटी सब्जी बचती है, चावल, दाल चावल, तो सब इसमें मिक्स होता है। ये इसे मैं दूंगा अपने छोटे वाले चिक्सों को, छोटे वाले चिक्स जो कि जो मेरे चार पाँच महीने के बच्चे हैं, मैं दिखाता हूँ अपने देसी के चिक्स हैं मेरे छोटे, ये वाले, ये जो छोटे चिक्स हैं चार पाँच महीने के, मैं इन्हें पहले खोलता हूँ ताकि मेरे घर का Kitchen waste खा सकें। तो इससे जो है मैंने कुछ ये इस तरीके से जो चला लिया है ताकि ये सब कुछ जो है गल जाए, अच्छे से मिक्स हो जाए। तो दोस्तों मैंने जो है इस तरीके से ये चारों तरफ जहाँ तहाँ जहाँ तहाँ जो है मैंने इसे फेंक दिया है। इसे फील्ड जो मेरा ये घर का Kitchen waste है, ये मैंने फेंक इसलिए दिया चारों तरफ से ताकि मुर्गी आपस में जगह जगह दो चार दो चार खा ले, आपस में लड़े ना, सबको बराबर बराबर खाने को मिल जाए। नहीं तो होगा कुछ ऐसा जो बड़े बड़े बच्चे हैं वो तो खा लेंगे, छोटे बच्चों को जो खाने नहीं देते। तो चलते हैं अपनी murgiyo ki तरफ, चिक्सों की तरफ, जो कि मैं इसे खोलूँगा और जो है फिर हम जो है तो दोस्तों ये बड़ी बड़ी मुर्गियाँ जो है मैंने यहीं पर रोक ली हैं, बड़ी बड़ी मुर्गियाँ, ताकि उन बच्चों को जो है खाने खाने नहीं देने की। ये बड़ी मुर्गियाँ जो है मैंने इस तरीके से एक यहाँ पर कुड़क बैठी है, बड़ी बड़ी मुर्गियाँ जो है मैंने यहाँ पर रोक ली और बाकी छोटे बच्चे जो हैं वहाँ पर मैंने वो खोल दिए ताकि वो आसानी से खा पी सकें आराम से। जब ये मेरे चिक्स जो है खा लेंगे पी लेंगे अच्छी तरीके से, उसके बाद जो है मैं इन्हें बड़ी murgiyo को खोलूँगा। उन्हें जो है अलग से feed देना होता है, जैसे कि वो मिक्स दाल दलिया या मक्का का दलिया, इस तरीके का feed देंगे। उसमें बाद में आ, वो उनका अलग है, ताकि ये बच्चों को थोड़ा सा जल्दी वेट गेन करने में और ग्रोथ में अच्छा सहायक हो। ठीक है दोस्तों, आप अपने चिक्सों को किस तरीके से पालते हैं, मैंने आपको तीन तरीके के बताए। जो छोटे चिक्स होते हैं मेरे वो वाले, उन्हें मैं जो है अलग खाना पीना देता हूँ। देखो वो अभी उस पर चढ़ रहा है, वो फीडर ड्रिंकर पर, पानी के ड्रिंकर पर, वो वहीं पर जो है बीट कर देगा, पानी में डूब जाएगा और उसे फिर पी लेंगे। तो मैं आज इसका इंतजाम कर दूंगा, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया। और ये छोटे बच्चे जो होते हैं जैसे कि ये वाले, इन्हें मैं अलग खाना पीना Kitchen waste देता हूँ ताकि इनकी जल्द जल्दी जो ग्रोथ हो जाए। और जो बड़े मुर्गी मुर्गा हैं मेरे, जैसे कि वो उसमें बंद हैं, तो उन्हें मैं जो है वो उस वाले कमरे में, तो उन्हें मैं अलग से जो है दाना पानी देता हूँ, मिक्स दाल दलिया या मक्का का दलिया, इस तरीके की खुराक। ठीक है, आप किस तरीके से पालते हैं आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आप मुझे जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि आप किस तरीके से पालते हैं। मेरा तरीका तीन स्टेपों में छोटे बच्चों को क्या खिलाना है, बड़े बच्चों को क्या खिलाना है, सबसे बड़े मुर्गी मुर्गा हैं अंडे वाले क्या है, उन्हें मैं अलग अलग तरीके से जो उन्हें खाना पीना खिलाता हूँ। ये एक मेरा कुछ तरीका था। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।